Welcome to edneet. Hello friends, सबसे पहले आप सबको मेरी तरफ से नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। आइए नववर्ष की शुरुआत मीठे से करते हैं। आज मैं आपके लिए लाई हूँ Himachali dham में बनाए जाने वाले मीठे चावल। आइए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर एक कटोरी बासमती चावल ले लिए हैं। इन्हें वॉश करके आधे घंटे के लिए पानी में भिगो देंगे। ये चीनी हम ले रहे हैं। जिस कटोरी से मैंने चावल नापे थे उसी कटोरी से मैं चीनी नाप रही हूँ। तो जितने हमने चावल लिए हैं उससे थोड़ी कम चीनी ले लेंगे। ये हम ड्राई फ्रूट्स ले लेंगे। चावलों को भिगोए हुए मुझे आधा घंटा हो गया है। अब हम एक कुकर में देसी घी गरम कर लेंगे। घी गर्म हो जाने पर मैंने इसमें आधा चम्मच सौंफ डाल ली है। सौंफ चटक जाने पर हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। मैंने यहाँ पर काजू, बादाम और किशमिश लिए हैं। काजू और बादाम को काट लिया है। अब ड्राई फ्रूट्स का अमाउंट आप अपनी इच्छा के अनुसार ले लें। ड्राई फ्रूट्स को हमें हल्का भून लेना है जब तक कि इनका कलर हल्का ब्राउन नहीं हो जाता। एक चौथाई चम्मच हल्दी। यहाँ पर हमारे ड्राई फ्रूट्स भून गए हैं। इनको भूनने के लिए दो से तीन मिनट का समय ही लगता है। अब हम इसमें कलर के लिए मैं यहाँ पर हल्दी डाल रही हूँ। वैसे food colour यूज़ किए जाते हैं तो आप जो चाहें वो यूज़ कर सकते हैं। ये हमारे भिगोए हुए चावल हैं, इसका पानी मैंने निकाल दिया था। अब हम इन चावलों को थोड़ा भून लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। धाम में ये चावल बलटोइयों में बनाए जाते हैं, जो एक तरह का बड़ा पतीला होता है जिसका मुंह छोटा होता है। मगर जल्दी बनाने के लिए हम इसे कुकर में बना रहे हैं। मगर यकीन मानिए टेस्ट बिल्कुल धाम के चावल जैसा ही आपका यहाँ पर आएगा। तीन मिनट चावलों को भूनने के बाद मैं यहाँ पर पानी डाल रही हूँ। जितने हमने चावल लिए हैं उसका ढाई गुना हमने पानी डाला है और इसमें तीन चौथाई कटोरी चीनी डाली है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक कटोरी मीठे चावल बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ढाई कटोरी पानी लिया है, क्योंकि मीठे चावल पकने में थोड़ा ज़्यादा समय लेते हैं और पानी भी ज़्यादा यूज़ होता है। ये बासमती चावल अगर मुझे प्लेन बनाने होते तो यहाँ पर एक कटोरी चावल के लिए दो कटोरी पानी ही यूज़ होता है। अब हम ढक्कन लगा लेंगे और फ्लेम को मीडियम से हाई के बीच रखेंगे और कम से कम चार से पाँच विसल्स आने देंगे। मैंने यहाँ पर पाँच विसल्स लगा दी हैं। हमारे मीठे चावल रेडी हो गए हैं।
अब इनको गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। Himachali dham में मीठे चावल खाने के एंड में सर्व किए जाते हैं। यहाँ मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी। आप देख सकते हैं कि हमने जो चावल बनाए हैं, इनका कलर बिल्कुल धाम वाले मीठे चावल जैसा येलो आया है। पर जैसा कि मैंने आपको बताया था, धाम में हल्दी नहीं डाली जाती है, वहाँ पर इसमें food colour यूज़ किया जाता है। अगर आप मेरी तरह हल्दी यूज़ कर रहे हैं तो हल्दी का अमाउंट कम रखें, नहीं तो आपके मीठे चावल का कलर ऐसा येलो नहीं आएगा। आप मीठे चावल को घी डालकर गर्मा गर्म सर्व करें। आइए मैं आपको Ingredients की लिस्ट दे देती हूँ। आप इस ट्रेडिशनल हिमाचली स्वीट डिश को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करें कि ये आपको कैसी लगी। Please like, share and subscribe. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.